आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे, इनका नाम है भूपेश बघेल और आप देखेंगे ये वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। तो आज हम लोग भूपेश बघेल के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए इनका परिवार है, भूपेश बघेल का ये परिवार है। एक बार आप लोग छत्तीसगढ़ को देख लीजिए पहले। देखिए आप लोगों को ये देखने को मिलेगा छत्तीसगढ़, रायपुर इसकी राजधानी है। क्या है? रायपुर इसकी राजधानी है। 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 11 सीटें हैं। इसका क्षेत्रफल एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बानवे वर्ग किलोमीटर में आपका छत्तीसगढ़ फैला हुआ है। छत्तीसगढ़ की सीमा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड और उत्तर प्रदेश से लगती है। और भूपेश बघेल को आप लोग काका के नाम से भी जानते हैं। छत्तीसगढ़ में काफी प्रसिद्ध नाम है इनका। इनका पूरा नाम भूपेश कुमार बघेल है और इनका जन्म आप देखेंगे 23 अगस्त 1961 में होता है। इनका जन्म दुर्ग, मध्य प्रदेश, भारत, जो अब छत्तीसगढ़ में पड़ता है, वहां इनका जन्म हुआ था। हिंदू हैं ये, धर्म इनका हिंदू है, जाति इनकी कुर्मी है। और एक बात आप लोगों को बता दूं, हमारे देश में जब भी किसी राजनेता के बारे में बात होती है, किसी और व्यक्ति के बारे में बात होती है, तो उसकी जाति और धर्म पहले देखा जाता है। इनके पिता का नाम, नाम नंद कुमार बघेल, किसान रहे। इनकी मां का नाम बिंदु, बिंदु, बिंदेश्वरी बघेल और इनकी पत्नी का नाम मुक्तेश्वरी बघेल। इनके बेटे का नाम चेतन बिट्टू है। इनकी बेटियों में आप देखिए तो स्मिता बघेल, दीप्ति बघेल, दिव्या बघेल, इनकी 3 बेटियां हैं। ठीक है, अगर हम लोग भूपेश बघेल की शिक्षा की बात करें तो एच एस स्कूल मरारपाटन दुर्ग से हायर सेकेंडरी इन्होंने पास की 1978 में। और विश्वविद्यालय की बात करें तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर से इन्होंने कॉलेज की हुई है, स्नातक किया हुआ है, स्नातकोत्तर भी किया हुआ है। इनके पास आप देखिए डिग्री भी है और मास्टर डिग्री भी है। इनका व्यवसाय देखें तो राजनेता है, पॉलिटिशियन है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। कांग्रेस की अगर हम लोग बात करें तो एक बहुत पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में देश की आज़ादी के लिए एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। आगे चलकर यही एक राजनीतिक पार्टी बन गया। और आप देखेंगे इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। इसके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी थे।
अब बात आती है इनकी राजनीतिक यात्रा की। भूपेश बघेल के राजनीतिक सफर किस तरह से रहा, तो ये 1980 में भूपेश बघेल ने अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत अपने गुरु स्वर्गीय चंदूलाल चंद्रकर के सानिध्य में की थी और 1985 में वह भारतीय युवा कांग्रेस में शामिल हुए। 1990 में वह भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं और उन्नीस सौ चौरानवे तक इस पद पर बने रहते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में वह पाटन निर्वाचन क्षेत्र से मध्य प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए थे, क्योंकि आप देखते हैं कि पहले पाटन निर्वाचन क्षेत्र भी मध्य प्रदेश का हिस्सा था। और अगर आपको विधायक विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है, कभी भी आप लोग कभी तक चुनाव लड़ सकते हैं। विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। और अगर आपकी उम्र 25 साल कितनी कितना 25 साल हो चुकी है तो आप विधायक बन सकते हैं। और अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। ये चुनाव करवाता कौन है? चाहे आप देखिए विधानसभा के हो, लोकसभा के हो, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखिए नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे। फिर आप देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में भूपेश बघेल को मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। एक वर्ष तक उन्होंने इस पद पर भी काम किया। उन्नीस सौ अंठानवे में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में वो दोबारा से पाटन से चुने गए। दिग्विजय सिंह सरकार में राज्य मंत्री लोक शिकायत विभाग में नियुक्त किए गए। उसी सरकार में उन्हें दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में परिवहन मंत्री के रूप में पदोन्नत किया गया। सन दो जनवरी दो सन 2000 में उन्हें मध्य प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। और जब छत्तीसगढ़ अस्तित्व में आया तो बघेल राजस्व, लोक स्वास्थ्य, इंजीनियरिंग और राहत कार्य के पहले मंत्री बने और 2003 तक इस पद पर बने रहे। 2004 में आप देखिए कांग्रेस के टिकट पर बघेल ने दुर्ग लोकसभा से संसदीय चुनाव लड़ा, लेकिन वो हार गए। फिर आप देखते हैं कि 2003 में पाटन निर्वाचन क्षेत्र से छत्तीसगढ़ विधानसभा के सदस्य बनते हैं और 2008 तक विपक्ष के उपनेता भी रहे। 2009 में दुर्ग सीट से उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ा, लेकिन फिर से वो हार गए। 2013 की विधानसभा चुनाव में बघेल ने सफलतापूर्वक चुनाव लड़ा और फिर से पाटन के विधायक बने। लोकसभा में इन्हें हार मिली, विधानसभा में जरूर आप देखते हैं ये सफल रहे। 2014 में भूपेश बघेल को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। 2018 में आप देखिए बघेल ने पाटन से एक बार फिर शानदार जीत दर्ज की और उन्होंने भाजपा के मोतीलाल साहू को सत्ताईस हजार चार सौ सतहत्तर वोटों से हराया। साथ ही उन्हें राज्य का मुख्यमंत्री भी चुना गया था।
और अभी भी मुख्यमंत्री हैं। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके लिए अच्छी बात है कि आप लोगों के पास सोशल मीडिया है, स्मार्टफोन है, डिजिटल इंडिया का दौर है, तो आप लोग सबके बारे में जानकारी रखे रहते हैं। अब आप देखिए, आप लोग इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि आपको नापसंद करने वाले भी होते हैं, पसंद करने वाले भी होते हैं, तो विवाद स्वाभाविक सी जुड़ जाते हैं। अक्टूबर 2017 में उनका नाम सेक्स सीडी विवाद में दिखाई दिया, जब उन्हें छत्तीसगढ़ के मंत्री राजेश मूणत के आपत्तिजनक फुटेज वाली नकली सेक्स सीडी बांटने के आरोप का सामना करना पड़ा था और सीबीआई ने बघेल को दोषी पाया, उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भी भेज दिया था। और सीबीआई की बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। इसकी स्थापना आप देखते हैं कि 1 अप्रैल 1963 में हुई थी और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर सीबीआई का देखने को मिलेगा। तो ये कहानी थी आप देखेंगे भूपेश बघेल की। तो इस तरह के जो मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला है, इसमें हम लोग सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में एक एक करके जानते रहेंगे। आपको भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो आप उसका नाम बता सकते हैं।